गुल्लू घर आता और चिमनी से पूछता है कि अम्मा और आप शहर जाने के लिए तैयार हो गए हैं। चिमनी पहले चुप रहती हैं और फिर रोते हुए जवाब देती हैं कि अम्मा तैयार होके ऊपर चली गई हैं।
तो परेशान हो जाता और ज़ोर ज़ोर से रोने लग जाता है और कहते हैं, अम्मा, आपके कहने पर मैंने jindo को नहीं मारा।
वो ज़ोरों कतार से रोने लग जाता। दाद साईं भी जब हसरत के कत्ल के बाद घर जाता तो बहू से पूछता कि तुम यहाँ क्यों बैठी हो? वो कहती, लाश का इंतज़ार कर रही हूँ। दाद साईं बोलता कि आपको कैसे पता कि हसरत मर गया? बहू बोलती, जब आप ज़िंदा आ गए घर तो एक ने तो मरना था। अगले सीन में देखने को मिलता है कि शानो और उसकी माँ परेशान हो रही होती हैं कि jindo और उसके घर वाले कहाँ चले गए, कि इतने में गांव की एक लड़की भागकर आती है और बताती कि फ़कीरे ने हसरत को मार दिया। शानो फ़ौरन पूछती, और फ़कीरा? वो कहती, वो भी हसरत के हाथों मर गया। शानो रोती चिल्लाती भागकर आती, लाश को उठाती। दाद साईं के इतने जुल्म के बावजूद गांव वाले कुछ नहीं कर सकते। कानून भी दाद साईं को आज़ाद कर देता कि हसरत फ़कीरे ने एक दूसरे को मार दिया। नेक्स्ट सीन में 18 साल बाद की स्टोरी दिखाई जाती। दिखाया जाता है कि jindo के गांव की लड़की और दाद साईं के गांव का लड़का आपस में प्यार करते हैं और शादी करना चाहते हैं। उनको देख के शानो को फ़कीरे और अपना वक्त याद आ जाता है। jindo शानो से पूछती है, ये कौन है? शानो बताती है कि ये दो प्यार करने वाले हैं, लड़की कन्या गांव की है और लड़का हमारे गांव का है। jindo फ़ौरन बोलती है कि कन्या गांव तो मेरा गांव है। jindo इनके पास चली जाती है और उनसे पूछती है कि शादी हुई हुई है? लड़की बोलती है नहीं, और लड़का बोलता है कि आप कौन हो, कहाँ से आई और कहाँ जा रही हो? jindo बताती है कि मेरा सफ़र कन्या गांव से स्टार्ट हुआ था और दाद साईं के गांव में हूँ, लेकिन अभी तक सफ़र मेरा ख़त्म नहीं हुआ। इनकी शादी हो जाती है। गुल्लू रस्म के लिए दुल्हन को दाद साईं के पास लाता, जबकि दुल्हा के ना मानने पे गुल्लू उसे मार देता। दाद साईं बोलता कि अब घूंघट की रस्म नहीं हो सकती, इद्दत के बाद इस लड़की से तुम शादी करो, फिर ये रस्म होगी। शानो की माँ jindo के पास आती तो jindo उनसे पूछती हैं कि आज गांव में क्या ख़बर है। तो शानो की माँ बताती हैं कि आज ये बहुत बड़ी ख़बर है। वो jindo को सारी कहानी सुनाती है। jindo ये सब सुन के और अपने माजी को याद करके परेशान हो जाती है। दाद साईं की बहू अपने बेटे से बात कर रही होती है तो दाद साईं बोलते हैं कि मेरी भी बात कराएं, जबकि उनका पोता उनसे बात नहीं करना चाह रहा। शानो की माँ jindo को बोलती है कि 18 साल बीत गए हैं तुझे यूँ टुकड़े करते करते, कब तक अपने नसीब की रोटी बांटती रहेंगी। jindo कहती है कि दाद साईं के गांव का सफ़र अभी बाकी है।
चार माह गुजरने के बाद गुल्लू उस लड़की से शादी करके दासाई के पास हाजिर होता है। दासाई खुश होते हैं और कहते हैं कि आज तो नमक हलाल बन गया। तो गुल्लू बोलता है कि तेरा हुक्म पूरा कर दिया, लेकिन घूंघट की रस्म से इनकार कर देता है, जिस पे दासाई गुस्से होते हैं। तो गुल्लू दासाई को बोलता है कि अगर मुझे लगे कि सामने वाला मुझे मारने लगा है तो मैं उसे पहले मार देता हूँ। ये बोलकर वो वहाँ से अपनी बीवी को लेकर jindo के घर चला जाता है। और महल में दासाई का पोता हसरत और जुगनी का बेटा वो वापस महल में शहर से आ जाता है। दासाई ने जुगनी के बेटे को बड़ी से दूर रखा था। वो बड़ी माँ से बोलता है कि दासाई जब मेरे पास आते थे तो आपकी कहानी सुनाते थे। तो बड़ी माँ बोलती हैं कि मेरी कहानी सुनाई है तो दासाई ने अपनी अधूरी कहानी नहीं सुनाई आपको। जबकि दासाई अपनी हकीकत खुलने के डर से परेशान हो जाते हैं।